Hello guys, welcome to the new video of the channel. My name is Aamir और आज हम फिर से WORK POWER ENERGY के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लेके आए हुए हैं। फिर से हम थोड़े क्वेश्चंस को करेंगे। आप थोड़े थोड़े क्वेश्चन डेली करोगे तो डेफिनेटली आप थ्री मंथ बिफोर, जब आपका एग्जाम होने वाला है उससे तीन महीना पहले हम पूरे throughout the eleventh and twelfth के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कर लेंगे, तो आपका जो नॉलेज का लेवल है तो ऑटोमेटिकली नीट के लेवल के आ जाएगा। फिर बाद के तीन month you can revise this question also, right. तो गाइस स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है, बोलने तो जो बोल रहा है will will do it for sure. कह रहा ball of mass 2 KG, another ball of mass 4 KG. तो एक 2 केजी का एक 4 केजी का drop from the 60 feet height. तो दोनों को एक ही हाइट से नीचे गिराया गया है विच इज 60 फीट, राइट। और आगे बोल रहा है building after fall of 30 feet each towards earth, then respectively kinetic energy will be in the ratio of. कह रहा भाई 60 फीट का बिल्डिंग है, वहाँ से हमने दो बॉल को गिराया, एक 4 केजी का है एक 2 केजी का है, 30 फीट नीचे गिरा ही था कि मेरे को काइनेटिक एनर्जी का रेशियो फाइंड आउट करने का है, तो बताओ कितना होगा। तो एक बात बताओ, जो वेलोसिटी नीचे गिरने की होगी वो होगी under root two G H, चाहे मैं जहाँ निकालूं, मैं नीचे निकालूं, मैं बीच में निकालूं, जो इस पॉइंट पे वेलोसिटी आएगी वो टू जी इंटू जितना गिरेगा वो वाला हाइट लेंगे। तो दोनों केस में ये हाइट सेम होने वाली, क्योंकि हम सेम बिल्डिंग से तीनों फीट के नीचे गिरने के, तीस फीट के नीचे गिरने के बाद निकाल रहे, तो वी वन वी टू के बराबर आएगा, तो टेंशन नहीं, राइट। अब काइनेटिक एनर्जी का रेशियो जब मैं निकालूँगा तो काइनेटिक एनर्जी का रेशियो बोलूँगा दो केजी का divided by kinetic energy four KG का, which I write half M two का स्क्वायर, वल्लाह this is wrong, half M के जगह टू इंटू वी का square divided by half four into V का स्क्वायर। दोनों केस में वी सेम कैंसिल हो गया, ये कैंसिल हो गया, वन बाई टू। तो रेशियो क्या आया, वन इज टू टू। इससे क्या पता चला कि because of mass there is a variation, because of velocity में वेरिएशन नहीं आ रहा, मास के वेरिएशन की वजह से काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो रहा, मतलब वेलोसिटी या स्पीड बोलो उसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, चाहे आप कितनों बड़े मास को गिराओगे, right. Moving to the next question guys, next question क्या बोल रहा है, एक 300 जूल का work is done in sliding 2 KG block up to inclined plane of height 10 metre. तो एक ब्लॉक को स्लाइड किया गया up to height of 10 metre in inclined, ये हाइट, इस हाइट को 10 मीटर तक उठा के ले गया ब्लॉक को यहाँ से, राइट, और यहाँ से वर्क करने में इसको 300 जूल लगा। तो बोल रहा है 10 metre. The work done against friction is, तो उसको एच हाइट पे लेके गया तो पोटेंशियल एनर्जी कितना स्टोर्ड हुआ होगा, एम जी एच। मास की वैल्यू दी है जी टेन, एच दिया हुआ दस, तो 200 जूल तो मेरा एनर्जी स्टोर्ड है आउट ऑफ 300। मैंने 300 दिया तो मेरे को 300 मिलना चाहिए, तो मेरा 100 कहाँ गया, फ्रिक्शन ने वर्क डन में खा गया। तो वर्क डन बाय फ्रिक्शन या वर्क डन अगेंस्ट फ्रिक्शन कितना होएगा, 100 जूल, राइट। और totally conservation of energy, nothing new I am using bro. Alright, question number next की बात करें तो ये क्या फरमा रहे हैं, क्या फरमा रहे हो आप कि अ पार्टिकल मूव्स फ्रॉम यहां से यहां, when a force of this is applied, how much work has been done. Now work done का फॉर्मूला होता है F dot D, जहां पे D होता है displacement which is R2 minus R1। तो R1 की वैल्यू, R1 की वैल्यू ये क्योंकि बोल रहा है from point this to this, तो R1 ये हो गया, R2 ये हो गया, R2 minus R1 करेंगे तो हो जाएगा 4 जूल प्लस थ्री के, फोर के थ्री के माइनस, माइनस करेंगे तो प्लस टू आई हो जाएगा, माइनस फाइव जे आ जाएगा, तो यहां से आएगा minus two I minus J plus three K. This is a value of displacement. फिर वर्क डन के साथ उसको डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो मेरे को आंसर आ जाएगा। This is not a big question, जबकि ये नीट 2016 में आया हुआ है, या डॉट प्रोडक्ट है, कुछ भी नहीं है, बस इधर से उधर डॉट आई को आई से करना है, जे को जे से करना है, के को के से करना है। आई जे को करोगे तो जीरो, जे के को करोगे तो जीरो। Alright, this question again coming कि भाई अगर आपको सर्कुलर मोशन थोड़ा बहुत आता है तो बहुत ही इजीली ये क्वेश्चन हो जाएगा, अदरवाइज WORK POWER ENERGY अच्छे से आता तो ये हो ही जाएगा, नो डाउट। कह रहा initially at rest and sliding along a friction from a height completes a vertical circle AB, the height is equal to, ये बोल रहे यहां से छोड़ा गया, इसको एक राउंड कंप्लीट कर ले तो मिनिमम हाइट एटलीस्ट कितना होना चाहिए। तो मेरे को पता है कि यहां पे अगर minimum velocity under root two नहीं फाइव जी आर के बराबर हो गया तो वो जस्ट सर्कुलर मोशन कंप्लीट कर लेगा, जहां पे आर की वैल्यू उसने टू डी की वैल्यू दिया है टू are, तो आर हो गया हमारा डी बाई टू, जो डी है डायमीटर ए बी के बराबर, राइट। तो मेरे को मिनिमम स्पीड जो चाहिए बॉटम मोस्ट पॉइंट पे वो चाहिए under root two G D by वाला five G D by two, ये मिनिमम स्पीड चाहिए। ऑलराइट, यहां से जब मैं बॉल छोड़ूंगा तो ये नीचे तक आएगा, तो मेरे पास पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड कितनी होगी, पोटेंशियल एनर्जी स्टोर्ड होगी एम जी एच। तो मैं बोलूंगा M G H is equal to half M, U की वैल्यू मिनिमम कितनी होनी चाहिए five G D by two. यहां से अगर मैं कैलकुलेट करता हूं तो एम से एम कैंसिल, जी है क्या? है, जी से G cancel, H is equal to आया ये टू टू फोर, ये फाइव, ये आया फाइव डी बाई फोर। इतनी वैल्यू ये बता रहा which is wrong, M G H D by two, हाँ सही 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 सही। एच इज इक्वल टू कितनी होनी चाहिए minimum, five D by four, which is option four. इतना मिनिमम हाइट होना चाहिए तो ये सर्कुलर मोशन कंप्लीट कर पाएगा। इससे थोड़ा भी हाइट आप कम करोगे तो सर्कुलर मोशन कंप्लीट नहीं होगा, यहीं से कहीं गिर जाएगा, right. So guys thank you so much, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर से मैं आपको नए क्वेश्चन दूंगा। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, थोड़ा शेयर करो, बहुत मेहनत कर रहा हूँ, कमेंट लाइक कर दो यार प्लीज। और I thank you so much.